Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप लोग सब बहुत ही अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो आपको ये लुक मेरा कैसा लग रहा है? आज मैं आपके साथ नाइट आउटिंग पार्टी जो होती है उसका makeup लुक शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो makeup करने से पहले मैं अपने बालों को बैंड के हेल्प से सेट कर ली हूँ पीछे की साइड में, और वाइप से मैं अपने फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर दे रही हूँ। और देखिए इस तरह से। और makeup करने से पहले फेस को अच्छी तरह से क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इस तरह से मैं अपने फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर ले रही हूँ। और यहाँ पे हो गया है क्लीन। अब मैं यहाँ पे लैक्मे का पीच मिल्क मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ। ये मॉइस्चराइज़र एटी फाइव रुपीज़ में मिलता है या फिर नाइन्टी फाइव ऐसे कुछ है। तो आपको अपना मॉइस्चराइज़र आप जो लगाते हैं आप वो यूज़ कर सकते हो। मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो आप जो मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हो आप वही यूज़ कर सकते हो। उसके बाद फिर मैं यहाँ पे लगाऊंगी ब्लू हेवन का प्राइमर। मेरे पास बस यही प्राइमर है, और कभी-कभी मैं प्राइमर के बदले में एलोवेरा जेल भी यूज़ कर लेती हूँ, जो कि प्राइमर का ही काम करता है, तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। बस मैं यहाँ पे थोड़ा सा प्राइमर लेके उसे फिंगर पे वार्म करूँगी और उसे मैं लगा लूँगी अपने फेस पे। और प्राइमर लगाने के बाद 10 मिनट तक छोड़ देना चाहिए ताकि वो स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए, और उसके बाद फिर makeup स्टार्ट करना चाहिए। तो मैं यहाँ पे मॉइस्चराइज़र लगा के प्राइमर लगा रही हूँ। अगर आप डे में makeup कर रहे हो तो फिर आप सनस्क्रीन लगाना बिल्कुल ना भूलें। मैं ये नाइट के लिए makeup कर रही हूँ, तो यहाँ पे मैं प्राइमर लगा के अब मैं इसे छोड़ दूँगी थोड़ी देर के लिए। उसके बाद फिर मैं अपना makeup स्टार्ट करूँगी। तो देखिए प्राइमर लगाने के बाद स्किन एकदम से सॉफ्ट हो जाती है। तो यहाँ पे हो गया है। और अब मैं यहाँ पे मेबलिन का फिट मी फाउंडेशन जो होता है वो अप्लाई करूँगी, और इसे मैं फिंगर के हेल्प से ही ब्लेंड कर लूँगी। ये बहुत ही क्विक होता है और बहुत ही मतलब अच्छा से हो जाता है और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो इसलिए तो यहाँ पे देखिए फिंगर के हेल्प से ही मैं फाउंडेशन को अच्छी तरह से ब्लेंड कर लूँगी डैप डैप करके। तो देखिए यहाँ पे मैं फाउंडेशन को किस तरह से ब्लेंड कर रही हूँ फिंगर की हेल्प से। और देखिएगा ये बहुत ही अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाता है। जब भी बहुत ही हैवी makeup करना होता है कभी तो मैं ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ करती हूँ, वरना मैं ज़्यादातर यही प्रोसेस यूज़ करती हूँ और ये अच्छी तरह से हो भी जाता है। तो देखिए मैंने वीडियो को यहाँ पे फास्ट कर दिया है ताकि वीडियो ज़्यादा लेंदी ना हो इस वजह से। और देखिए कितना अच्छी तरह से ब्लेंड हो गया है।
और बहुत ही क्विक होता है ये, फिंगर यूज़ करने से जल्दी हो जाता है, तो इसलिए। और यहाँ पे मैं कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। मैं यहाँ पे एन वाई वे का कंसीलर ले रही हूँ। ये कंसीलर मतलब ज़्यादा मतलब डीप नहीं, मतलब स्पॉट्स को हाइड नहीं करता है, बट ठीक है, मैं यूज़ करती हूँ और मुझे ठीक लगता है ये। ज़्यादा ब्लेंड करने की ज़रूरत नहीं होती, ये फटाफट से हो जाता है। ये लिक्विड ही कुछ ज़्यादा है और मतलब क्या बोलेंगे उसे, पतला है, तो ठीक है, मैं यूज़ करती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं अभी ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ कर रही हूँ कंसीलर को ब्लेंड करने के लिए यहाँ पे। और देखिएगा, देखते ही देखते ये कंसीलर ब्लेंड हो जाता है। और उसके बाद फिर मैं यहाँ पे आगे का प्रोसेस करूँगी। और वीडियो को मैंने यहाँ भी फास्ट कर दिया, वरना वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाता और फिर आप लोग बोर हो जाते देखने में। और देखिए यहाँ पे मेरे जो आँखों के नीचे जो थे डार्क स्पॉट्स वगैरह जो थे अंडर आई का, वो सारा हाइड हो चुका है। और यहाँ पे मैं कॉम्पैक्ट उल्टा पकड़ी हुई थी। आ, मैं यहाँ पे पैक का कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ। ये थोड़ा सा मतलब एक्सपेंसिव है, बट मैं ली क्योंकि मुझे अच्छा लगा। तो यहाँ पे देखिए, और उसे मैं यूज़ कर ले रही हूँ। और यहाँ पे मैं कॉम्पैक्ट लगाने के लिए ब्रश का यूज़ कर रही हूँ। और मेरे गले के नीचे जो ये ब्लैक स्पॉट्स जैसा दिखाई देते हैं, वो बचपन से है, पता नहीं शायद जन्म से ही है, वो नहीं जाते हैं। तो यहाँ पे हो गया है, मैं कॉम्पैक्ट लगा ली हूँ। अब मैं यहाँ पे कॉन्टोर लगा रही हूँ और मुझे उतना ज़्यादा पसंद नहीं है कॉन्टोरिंग, बट मैं कर रही हूँ क्योंकि ठीक लगता है, बस कर लेना चाहिए और ताकि हमारा फेस सेफ में लगे। तो मैं बहुत ज़्यादा नहीं लगा रही, बस थोड़ा सा यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे अपना आईब्रो को फिल करूँगी। इसके लिए भी मैंने आईब्रो पेंसिल लिया है एन वाई बे का। ये अंडर हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाता है और ब्राउन कलर का है और बहुत अच्छा लगता है। तो मैं यहाँ पे आईब्रो पेंसिल से आईब्रो को फिल कर ली हूँ हल्का सा। मुझे उतना ज़्यादा डार्क आईब्रो नहीं पसंद है, मेरा जो नेचुरल है वही मुझे पसंद है। और उसके बाद मैं स्पूली की हेल्प से आईब्रो को अच्छी तरह से सेट कर ले रही हूँ इस तरह से। और अब मैं आई शेडो अप्लाई करूँगी। आई शेडो मैं बिल्कुल भी हल्का रखूँगी और उसके लिए मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का हाइलाइटर पैलेट, ये बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है। तो देखिए यहाँ पे गोल्डन सिमरी कलर मैं यहाँ पे ले रही हूँ और मैं मतलब ज़्यादातर यही यूज़ करती हूँ और बहुत ही इजी होता है ये। जो आई शेडो मैं जिस तरह से अप्लाई कर रही हूँ, ये नॉर्मल मतलब कोई भी यूज़ लगा सकता है इस तरह से। तो देखिए मैं इनर कॉर्नर पे हाइलाइटर लेके इस तरह से अपने आईज़ पे लगा रही हूँ और अच्छी तरह से मैं लगा लूँगी। उसके बाद फिर मैं आउटर कॉर्नर पे लगाऊँगी। तो देखिए यहाँ पे जो आईलिड है उसे मैं इनर कॉर्नर से लेके और मिडिल तक लगा ले रही हूँ हाइलाइटर। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्लैक हाइलाइटर लेके, सॉरी हाइलाइटर नहीं मतलब आई शैडो लेके यहाँ पे मैं लगा रही हूँ आउटर कॉर्नर पे और इस तरह से ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से, दोनों को मिक्स करके ब्लेंड कर लूँगी। और ब्लेंड करने के बाद बहुत ही खूबसूरत लुक आता है। शायद मोबाइल पे उतना अच्छा से दिख नहीं रहा होगा, बट ये बहुत ही खूबसूरत लुक आता है और इतना ज़्यादा सिंपल है कि कोई भी इसे इजीली क्रिएट कर सकता है। ये I look बहुत ही ज़्यादा मतलब आप एक बार ट्राई करके देखिएगा, आपको कॉम्प्लीमेंट ज़रूर मिलेगा, बहुत ही अच्छा लुक आता है। तो इस तरह से मैं दूसरे आइज़ पे भी अप्लाई कर ले रही हूँ और हाइलाइटर इनर कॉर्नर पे और ब्लैक कलर आउटर कॉर्नर पे, और दोनों को अच्छी तरह से ब्लेंड कर देना है ताकि ये केकी ना लगे और अलग से ना दिखे। तो दोनों कलर को अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है। और मेरे पास जो ब्लैक कलर था वो उतना ज़्यादा पिगमेंटेड नहीं था, बस हल्का ब्लैक कलर था, जेट ब्लैक जो होता है वो नहीं था। अगर आपके पास जेट ब्लैक है तो वो अप्लाई करें और बहुत ही अच्छी तरह से स्मूथली ब्लेंड कर लें। ये इतना अच्छा लुक आता है कि आप बिलीव नहीं करोगे, बहुत ही खूबसूरत लुक आता है। तब मैं यहाँ पे ब्लेंड कर ली हूँ और उसके बाद मैं आईलाइनर लगाऊँगी। आईलाइनर के लिए मैं यहाँ पे लैक्मे का इंस्टा आईलाइनर ले रही हूँ। ये बहुत ही अफोर्डेबल है और इसे मैं बहुत दिनों से यूज़ कर रही हूँ। मेरा जो सबसे पहला वीडियो है ये इसी पे है और मैं कॉलेज के टाइम से इसे यूज़ कर रही हूँ। बहुत ही अच्छा है। और देखिए इस तरह से मैं आईलाइनर को अपने आईज़ को मतलब शेप देते हुए और इस तरह से लगाऊँगी। और विंग्स बनाने के लिए मैं मिडिल से इस तरह लेके और जो आईलाइनर लगाई थी दोनों को मिक्सअप कर दूँगी तो इस तरह से विंग्स बन जाएगा। और यहाँ पे इनर कॉर्नर पे मैं थोड़ा सा निकाल दूँगी, ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। अब मैं यहाँ पे ब्लश लगा रही हूँ। ब्लश लगाने के लिए मैंने उसी पैलेट से पिंक कलर लिया है और ये ब्लश कम हाइलाइटर है, देखिए कितना ज़्यादा पिगमेंटेड है। बस एक बार मैंने लिया और इतना ज़्यादा पिंकिश पिंकिश मेरा पूरा चीक हो गया और बहुत ही अच्छा है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये हाइलाइटर पैलेट बहुत ही अच्छा है। तो यहाँ पे मैं ब्लश के लिए अप्लाई कर रही हूँ। फिर भी मुझे हाइलाइटर लगाना बहुत पसंद है, इसलिए मैं स्विस ब्यूटी का ये हाइलाइटर पैलेट से हाइलाइटर लगा रही हूँ। और देखिए मतलब लगभग हो ही गया मेरा makeup कंप्लीट। अब मैं यहाँ पे अपना हाइलाइटर कंप्लीट कर लूँगी, फोरहेड पे भी लगा लूँगी और लिप्स के अपर साइड में भी लगा लूँगी, अपर लिप्स पे। और यहाँ पे पूरी अच्छी तरह से मैं जो जो हाईलाइट का पॉइंट है वो पूरा मैं लगा लूँगी और आईब्रो के नीचे भी मैं हाईलाइट कर लूँगी थोड़ा सा ब्रो बोन एरिया पे। और इस तरह से मैं यहाँ पे इलेटिन का काजल यूज़ कर रही हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा ब्लैक काजल होता है और अच्छा होता है, अंडर हंड्रेड है ये भी। और अब मैं यहाँ पे मस्करा लगा रही हूँ। ये लोटस का मस्करा है जो कि मैं मंगाई थी पिछले साल, अब ये है, अब अच्छा है अभी भी। तो अब मैं इनर कॉर्नर पे थोड़ा सा हाइलाइटर लेके लगा ले रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा लुक देता है आपके makeup को और बहुत ही इन्हेंस करता है आपके आई makeup को। और अब मैं यहाँ पे लिपस्टिक जो लगा रही हूँ मुझे इसका नाम याद नहीं है, बट मैं फ़िलहाल ही इसे ली हूँ और बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है ये, बहुत ही ज़्यादा मुझे पसंद है। इसका प्राइस करीब फोर हंड्रेड समथिंग था, मुझे याद नहीं है।
और इसका टेक्सचर भी बहुत ही क्रीमी है, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है ये लिपस्टिक। तो देखिए मेरा पूरा makeup हो गया है और अब ये है मेरा फाइनल लुक दिखाने का टाइम। तो ये रहा मेरा फाइनल लुक। तो कैसा लगा आप लोगों को ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ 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 मुझे सपोर्ट कीजिएगा। ये नाइट का आउटिंग पार्टी या फिर डेट या बर्थडे पार्टी कुछ भी होता है तो आप इजीली ये लुक क्रिएट कर सकते हो। बहुत ही कम टाइम लगता है और बहुत ही अच्छा लगता है ये लुक, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और कैसा लगा आपको ये makeup मुझे ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ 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 मुझे सपोर्ट कीजिएगा। मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ऐसे ही मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी fashion makeup DIY haul video लाती रहूँगी और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा। और तो मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय बाय।